हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम बायोलॉजी चैप्टर पाँच का लघु उत्तरीय प्रश्न का पार्ट टू वीडियो आप लोग के लिए लेकर आए हैं। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर दें ताकि क्लास नाइन के सभी वीडियो आप तक पहुँचे। तो चलिए पार्ट टू का वीडियो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह से। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में कहा जा रहा है कि मिश्रित फसल उत्पादन एवं अंतर फसल उत्पादन में क्या अंतर है। तो चलिए फ्रेंड्स इसका आंसर देखते हैं। तो इसका आंसर होगा वैसी कृषि पद्धति जिसमें एक से ज़्यादा फसल का उत्पादन साथ साथ किया जाता है उसे मिश्रित फसल उत्पादन कहते हैं। यानी कि मिश्रित फसल उत्पादन में एक साथ दो पौधों को या दो से अधिक पौधों को लगाया जा सकता है, जैसे गेहूं और सरसों। और जबकि अंतर फसल को बात कर लेते हैं तो अंतर फसल उत्पादन कृषि में दो या दो से अधिक फसलों को एक निश्चित पैटर्न में लगाया जाता है, जैसे सोयाबीन और मक्का। यानी अंतर फसल का मतलब हुआ कि निश्चित पैटर्न, यानी जैसे गेहूं के लिए एक पैटर्न इस तरह हो जाएगा खेत में, जैसे ये मानिए खेत है, इसमें गेहूं का पैटर्न, दो गेहूं का पैटर्न के बाद मक्का का पैटर्न हो सकता है, फिर दे दो गेहूं, उसके बाद मक्का का पैटर्न इस तरह से लगाया जाता है। चलिए अब अगला प्रश्न की ओर बात कर लेते हैं। बारह नंबर प्रश्न, फसल चक्रण के लिए दलहन पौधा का चुनाव क्यों होता है? आंसर, क्योंकि दो फसल के बीच दलहन पौधों को बोने से मृदा में पोषक की पुनःपूर्ति काफ़ी हद तक हो जाती है। इसका मुख्य कारण है कि दलहन पौधों की जड़ों में राइजोबियम जीवाणु की गांठों का होना। यानी दलहन पौधों को बोया इसलिए जाता है क्योंकि दलहन पौधों के जड़ों में राइजोबियम नामक जीवाणु उपस्थित रहता है, जो फसल के लिए लाभदायक होता है। चलिए तेरह नंबर प्रश्न, फसल सुरक्षा से क्या तात्पर्य है? तो इसका आंसर देखते हैं। फसल पौधा को विभिन्न तरीकों से पीड़कों एवं अन्य हानिकारक जीवों से मुक्त करने की प्रक्रिया को फसल सुरक्षा कहते हैं। इसके द्वारा खरपतवार, कीटों, जीवाणु, कवकों से सुरक्षित जो है हमारा या हम लोग का फसल सुरक्षित रहते हैं। चलिए चौदह नंबर प्रश्न की ओर बात करते हैं। चौदह नंबर प्रश्न है कि खेतों में खरपतवारों को फसलों से मुक्त करने क्यों जरूरी है? यानी खेतों में खरपतवारों को फसलों से मुक्त क्यों करना जरूरी है? तो इसका आंसर, क्योंकि खरपतवार फसल को उपलब्ध होने वाले पोषक तत्व, जल, प्रकाश, स्थान के अधिकांश भाग को क्या करता है? ग्रहण कर लेता है। कौन? तो खरपतवार ग्रहण कर लेते हैं, जिसके कारण फसल की वृद्धि पर प्रतिकूल पड़ता है। इसीलिए खरपतवार को निराई विधि द्वारा उसको अलग कर लिया जाता है फसल से।
चलिए अब पंद्रह नंबर प्रश्न की ओर। पंद्रह नंबर प्रश्न है कि पीड़कनाशी क्या है, खेतों में इसका उपयोग क्यों करते हैं? तो इसका आंसर देखते हैं। फसलों की रो, फसलों की रोगों से सुरक्षा के लिए जिन रसायनों का छिड़काव होता है उसे पीड़कनाशी कहते हैं। ओके, खेती में इसका उपयोग करने से फसलों में कोई रोग नहीं होता अतः फसल जो है रोगमुक्त रहते हैं। चलिए अब लास्ट प्रश्न की ओर। सोलह नंबर प्रश्न है, नमी और तापमान खाद्यान्नों की प्रभावित कैसे करते हैं? नमी और तापमान यानी हमारा भोजन को कैसे प्रभावित करता है? अगर खा खाद्यान्नों में नमी अधिक रह गई तो सूक्ष्मजीव, कवकों आदि की वृद्धि हो जाती है। इससे अनाजों के वजन तथा अंकुरण क्षमता को कमी आता है। ये हमारा नमी के कारण हुआ। और आप तापमान के कारण देखते हैं तापमान में क्या है। अगर अधिक तापमान में सूक्ष्म अनाजों का भंडारण होता है तो सूक्ष्मजीव एवं कीटों की वृद्धि बढ़ जाती है। इसी के कारण अनाज अपनी गुणवत्ता को खो देते हैं और जो बाकी का बचा हुआ हिस्सा रहता है वह मनुष्य के लिए हानिकारक होता है। तो आज के वीडियो में यहीं तक रहने देते हैं। अब दीर्घोत्तरीय प्रश्न को अगले वीडियो में सॉल्व करूंगा। जय हिंद, जय भारत।